हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गैस में जैसा कि आप लोग को यहाँ पे Theory of Machine के चैप्टर थर्ड के कुछ ऐसे मोस्ट important numerical के बारे में बात करने वाला हूँ जो आपको एग्जाम के बेस पे काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, आपको इन्हीं के बेस पे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए हम जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं फर्स्ट वाला क्वेश्चन। फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्या बताता था कि एक क्षैतिज इंजन की क्रैंक पिन और वृत्त की वृत्त त्रिज्या कितना दिया गया है, यानी आर बराबर कितना दिया गया आपका, तो 300 एम एम दिया गया है। और वहीं पे पश्चाग्र अंगों का द्रव्यमान यानी यम बराबर कितना दिया गया आपका, तो 250 किलोग्राम में दिया गया। ठीक है, आगे बात करेंगे जब क्रैंक आईडीसी से 60 डिग्री सेल्सियस पर है, यानी थीटा बराबर कितना दिया गया आपका, तो 60 डिग्री सेल्सियस दिया गया। अब आगे बात करेंगे तब पिस्टन के दोनों तरफ के दाबों का अंतर, यानी कहने का मतलब है जो पिस्टन के दोनों तरफ को दाबों का अंतर यानी डेल पी बराबर कितना दिया गया आपका, तो 0.35 दिया गया। ठीक है, न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर में दिया गया। आगे बात करें तो संयोजक दंड की लंबाई कितनी दी गई, यानी एल बराबर कितना दिया गया आपका, तो 1.5 मीटर में दिया गया। तथा सिलेंडर का व्यास यानी जो सिलेंडर का व्यास कितना दिया गया आपका, तो 0.5 मीटर में दिया गया। तो इंजन की गति यानी किसकी वैल्यू दी गई है, तो एन की वैल्यू कितनी दी गई आपको, 250 आरपीएम में दी गई। ठीक है, तथा पिस्टन का व्यास नगण्य मानने पर ज्ञात करना होगा। कौन कौन सी वैल्यू, गाइडस का अभिलंब प्रतिक्रिया ज्ञात करना है, संयोजक दंड पर दाब ज्ञात करना है और क्रैंक पिन पर स्पर्शीय बल ज्ञात करना है और क्रैंक शाफ्ट पर घुमाव घूर्ण ज्ञात करना। यानी हमें क्या करना है, सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या बनता है आपका, सभी चीज़ों का स्टेप बाय स्टेप फार्मूला लिख लेंगे। फार्मूला क्या होता है, गाइडस पर अभिलंब प्रतिक्रिया का फार्मूला क्या बताया गया था आपको, एफ एन बराबर एफ एन बराबर एफ पी क्या हो जाएगा आपका टेन फाई। ठीक है, यही बताया गया था आपका यहाँ पे गाइडस का अभिलंब प्रतिक्रिया एफ एन बराबर क्या बताया गया था आपका, एफ एन बराबर F P into tan phi. ठीक है, आगे बात करें संयोजक दंड दाब का पर यानी संयोजक दंड पर दाब क्या फार्मूला बताया गया था, तो इतने is equal क्या बताया गया था, यानी कहने का मतलब है एफ क्यू बराबर क्या बताया गया था आपका, एफ पी अपॉन क्या बताया गया था, तो कॉस क्या है, कॉस फाई। ठीक है, आगे बात करें क्रैंक पिन पर स्पर्शीय बल बराबर कितना बताया गया था आपका फार्मूला, एफ आर बराबर कितना बताया गया था, F Q into sine theta plus phi दिया गया था। ठीक है, यहाँ पे आपका फाई हो गया। ठीक है, ये आपका किसका है, क्रैंक पिन पर स्पर्शीय बल का ज्ञात करना फार्मूला। नेक्स्ट बात करें वहीं पे क्रैंक शाफ्ट पर घुमाव घूर्ण बराबर फार्मूला क्या बताया गया था आपका, तो टी बराबर टी बराबर एफ टी इंटू आर. ठीक है, चलिए हमें सारे इस क्वेश्चन का फार्मूला पता हो गया। अब इसमें कौन कौन सी वैल्यू दी गई है, चलिए हम इस सभी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप लिखेंगे। ठीक, तो हमें ज्ञात करना है, यानी दिया क्या गया है आपका, तो यहाँ पे देखेंगे वृत्त त्रिज्या कितना दिया गया, आर बराबर कितना दिया गया आपका, 300 एम एम में दिया गया है। तो लिखेंगे क्या आपका, तो दिया है कितना दिया गया है, आर बराबर 300 एम एम में दिया गया, ठीक है। अब एम एम को किस में कन्वर्ट करना आपको, मीटर में कन्वर्ट करना। तो मीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपका फार्मूला क्या हो जाएगा, आपका 1000 से भाग किया जाएगा तो कितना हो जाएगा, 0.3 मीटर में हो जाएगा। यानी आर की वैल्यू कितनी निकल आई, तो 0.3 मीटर निकल आई। और वहीं पे द्रव्यमान यानी एम जी बराबर कितना दिया गया आपका, 250 किलोग्राम में दिया गया, ठीक है। उसको ऐसे रख देंगे, यानी यम बराबर कितना दिया गया आपका, तो 250 कितना दिया गया आपका, किलोग्राम में दिया गया, ठीक है। आगे बात करें तो थीटा की वैल्यू कितनी दी गई आपकी, थीटा बराबर कितना दिया गया, 60 डिग्री सेल्सियस दिया गया। आगे बात करें तो पिस्टन के दोनों तरफ के दाबों का अंतर यानी P one minus P two क्या हो जाएगा, डेल पी बराबर क्या हो जाएगा आपका, P one minus P two बराबर कितना दिया गया आपको, तो यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री फाइव यही तो दिया गया, जीरो पॉइंट थ्री फाइव न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर एम एम स्क्वायर में, सॉरी, ठीक है, यहाँ पे एम एम स्क्वायर में दिया गया, ठीक है, यही तो है आपका। यहाँ पे देखेंगे आपका क्या बताया गया था, यहाँ पे पिस्टन के दोनों तरफ, यानी कहने का मतलब है जो पिस्टन हो गया उसका भी कुछ अंतर होगा और पहला वाला दोनों तरफ का अंतर, दाबों का अंतर यानी डेल पी बराबर कितना दिया गया आपका, तो 0.35 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर में दिया गया। तो यहाँ पे पहला वाला क्या हो जाएगा आपका, एक तरफ का हो जाएगा और दूसरा वाला, तभी तो हम दोनों को घटाएंगे तभी तो उसका अंतर ज्ञात होगा। तो डेल पी बराबर कितना हो गया, यानी zero, zero point three five newton प्रति एम एम स्क्वायर में, ठीक है। आगे बात करें संयोजक दंड की लंबाई यानी किसकी वैल्यू है, तो यहाँ पे याद करेंगे यल बराबर कितना दिया गया है, यल बराबर कितना दिया गया आपका, तो 1.2 मीटर में दिया गया है, ठीक है, मीटर में दिया गया है। अब नेक्स्ट बात करें उसका जो व्यास दिया गया कितना, तो 0.5 मीटर में दिया गया, ठीक है, सारी वैल्यू में मीटर में ज्ञात करनी है ना। तो डी बराबर कितना दिया गया आपका, 0.5 मीटर में, और एन बराबर कितना दिया गया आपका, तो दो सौ, दो सौ पचास आर पी एम, ठीक है। एन बराबर कितना दिया गया आपका, तो बराबर 250 आर पी एम। अब, अब आपको ज्ञात क्या करना है, गाइडस पर अभिलंब प्रतिक्रिया, तो यानी एफ एन बराबर कितना है, एफ पी बराबर ज्ञात करना है और आपको फाई की वैल्यू ज्ञात करनी है, ठीक है। तो आपको ज्ञात क्या करना है, आपको फाई की वैल्यू और एफ पी वैल्यू। तो एफ पी बराबर क्या होता है आपका, तो एफ पी बराबर क्या होता है आपका, एफ पी बराबर F L minus F यल, ठीक है, ये कैपिटल में है और ये स्मॉल में है, यानी एफ पी बराबर आपका जो फार्मूला होता है F L minus F P. अब आपको कौन सी वैल्यू ज्ञात करनी है, देखेंगे हमें क्या एफ एल की वैल्यू दी गई है, किसी में नहीं दी गई है, तो आपको एफ एल की वैल्यू ज्ञात करनी है और एफ एल यानी इस कैपिटल और स्मॉल दोनों की वैल्यू ज्ञात करनी है। तो चलिए एफ एल बराबर क्या होता है आपका कैपिटल में, तो एफ एल बराबर क्या होता है आपका फार्मूला, फार्मूला देखेंगे तो आपका P one minus P two into five upon four और डी की पावर स्क्वायर, ठीक है, आपका एफ कैपिटल एल बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एफ बराबर P one minus P two की वैल्यू कितनी दी गई है आपको, तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव दिया गया है, तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव हो गया और पाई को ऐसे रहने दीजिए और फोर को ऐसे लिख देंगे। अब डी की वैल्यू कितनी दी गई है, यहाँ पे देखेंगे डी की वैल्यू कितनी दी गई है, तो जीरो पॉइंट फाइव में दी गई है, ठीक है। यहाँ पे किस में दिया गया आपको, मीटर में दिया गया है और आपको किस में कन्वर्ट करना है, तो आपको एम एम में कन्वर्ट करना है। तो एम एम में कन्वर्ट करने के लिए क्या हो जाएगा आपका, तो पाँच सौ एम एम यही तो हो जाएगा। जब आपको क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक हज़ार से गुणा करवाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका, पाँच सौ एम एम में हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच सौ का होल स्क्वायर हो जाएगा, यानी एफ एल की वैल्यू क्या हो जाएगी आपको जब सॉल्व करेंगे एफ एल की वैल्यू कितनी निकलेगी, तो यहाँ पे देखेंगे यानी एफ एल बराबर क्या हो जाएगा आपका, जब सॉल्व करेंगे तो six eight seven three newton में आ जाएगा, यानी एफ एल बराबर कितना आ जाएगा आपका, तो six eight seven seven three zero newton में आ जाएगा, ठीक है। एफ एल बराबर आपको ज्ञात हो गया। अब स्मॉल एल बराबर यानी इस एफ और स्मॉल एल बराबर ज्ञात करना है, यानी जब इसका फार्मूला क्या होता है, तो इसका फार्मूला क्या बताया गया था आपको, यानी एफ एल बराबर कितना होता है, तो यम आर डब्ल्यू स्क्वायर यानी omega square into R bracket में cos theta plus cos two theta upon N. इसका फार्मूला आपका यानी एफ एल बराबर M R into omega square into R cos theta plus cos two theta upon N. चलिए आपको थीटा की वैल्यू पता है, थीटा की वैल्यू पता है और एन की वैल्यू पता है और ओमेगा की वैल्यू नहीं पता है। तो ओमेगा बराबर क्या होता है आपका फार्मूला क्या बताया गया था, two pi into N upon sixteen, साठ बताया गया, ठीक है। आपको कई क्वेश्चन इसी बेस पे क्वेश्चन करवाए गए तो ओमेगा की वैल्यू ज्ञात करने के लिए। तो ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा, टू पाई, ठीक है, अपॉन साठ इंटू एन की वैल्यू कितनी दी गई है, तो एन की वैल्यू देखेंगे ढाई सौ दिया गया, ठीक है। कितना दिया गया आपका, तो कितना दिया गया आपका यहाँ पे ढाई सौ दिया गया। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम ढाई सौ से गुणा करवा देंगे, यानी जब इसे सॉल्व करेंगे तो ओमेगा बराबर कितना आ जाएगा आपका, जो फाइनल आंसर होने वाला है तो बाईस, छब्बीस पॉइंट टू रेडियन प्रति सेकंड में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ओमेगा बराबर कितना आ गया, छब्बीस पॉइंट टू रेडियन प्रति सेकंड में आ गया, ठीक है।
अब नेक्स्ट बात करें तो आगे क्या हो जाएगा, चलिए हम रखेंगे सारी वैल्यू स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पे, यहाँ पे किस में रखा जाएगा आपका, यही में रखा जाएगा। तो यहाँ पे एफ एल बराबर और यम की वैल्यू कितनी दी गई है, तो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे 250 दिया गया, ठीक है। तो रखेंगे 250 इंटू ओमेगा की वैल्यू छब्बीस पॉइंट टू, छब्बीस पॉइंट कितना दिया गया आपका टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। और आर की वैल्यू कितनी दी गई है, तो आर की वैल्यू देखेंगे, आर की वैल्यू कितनी दी गई है आपको, तो यानी 0.3 मीटर में दी गई है। चलिए इसको भी रखेंगे तो क्या हो जाएगा आपका 0.3 और कॉस थीटा की वैल्यू, कॉस वैसे ही रखेंगे, कॉस वैसे ही रखेंगे, थीटा की वैल्यू कितनी दी गई है 60 और plus cos two into theta की वैल्यू क्या हो जाएगी 60, कितना हो जाएगा आपका 120 हो जाएगा। डायरेक्टली रख दे रहे हैं आपका 120 अपॉन एन की वैल्यू कितनी दी गई है, तो एन की वैल्यू दी गई आपको 250, ठीक है 250। जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो जो आपका फाइनल आंसर आने वाला है गाइस, जैसा कि आप लोग को पता है, जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो जो आपका फाइनल आंसर होने वाला है यहाँ पे एफ एल बराबर कितना आ जाएगा आपका, जो फाइनल आंसर 19306 न्यूटन में आ जाएगा, ठीक है। आगे बात करें, यहाँ पे एफ एल के बराबर इतना वैल्यू ज्ञात हो गई, ठीक है। यहाँ पे I hope कि आपको सारी वैल्यू ज्ञात की गई होगी, यानी स्टेप बाय स्टेप निकाल लिया हो गया। अब आपको चलिए अब आपको ज्ञात क्या करना है, यहाँ पे पहले वाले क्वेश्चन में देखेंगे एफ एन बराबर F P into tan phi की वैल्यू। अब अभी आपको ज्ञात करना है फाई की वैल्यू, और फाई की वैल्यू के फार्मूला क्या बताया गया था आपको, तो यहाँ पे आप फाई की वैल्यू क्या, क्या बताया गया था आपका फार्मूला देखेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो फाई की वैल्यू ज्ञात करने के लिए आपका फार्मूला क्या बताया गया था आपका, sine phi equal sine theta upon four. Sine sine से कैंसिल हो जाएगा तो बचा कितना आपका फाई और थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी दी गई यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे क्या है आपका साइन अगर नहीं काटेंगे तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू अभी नहीं ज्ञात कर पाएंगे, तो यहाँ पे आपको साइन ऐसे ही रहने देना है, ठीक है। साइन ऐसे क्या करना है रहने दीजिए और थीटा की वैल्यू रखेंगे तो क्या हो जाएगा आपका साइन फाई और साइन थीटा की वैल्यू कितनी दी गई यहाँ पे 60 दिया गया। जब इसे मान रखेंगे तो इसका मान कितना होता है आपको पता है, साइन 60 का अंश का मान कितना होता है zero point eight six six upon four. यानी जब फाई की वैल्यू ज्ञात करेंगे, यानी इसका जब भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका zero point two one six five, यानी जो फाई की आंसर आने वाला है, फाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी बारह पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो फाई की वैल्यू कितनी आई बारह पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस में आ गई, ठीक है। सारी वैल्यू हम निकल आई। अब पहला वाला क्वेश्चन में जाके लेके जाके हम सॉल्व कर लेंगे, यानी एफ एन बराबर कितना बताया गया था, F P into tan phi. अब आपको एफ पी की वैल्यू ज्ञात करनी है, तो यहाँ पे एफ एल बराबर कितना निकला, तो एफ एल बराबर six eight seven three zero निकला, और वहीं पे एफ एल की वैल्यू कितनी निकली, तो उन्नीस तीन सौ छः कितना निकला आपका, तो उन्नीस तीन सौ छः, ठीक है, यही तो रखा हम रखेंगे, यानी एफ पी बराबर कितना हो जाएगा आपका, एफ एल बराबर कितना दिया गया आपका six eight seven three zero minus उन्नीस तीन सौ छः, उन्नीस तीन सौ छः। जब आपको एफ पी बराबर ज्ञात हो जाएगा, जब इसे सॉल्व करेंगे जो आपको फाइनल आंसर आने वाला है तो कितना आएगा, four nine point four two four kilo newton में आ जाएगा। यानी एफ पी बराबर कितना आ गया, forty nine point four two four kilo newton में आ गया, ठीक है। चलिए पहले वाले क्वेश्चन में रखेंगे, यानी क्या बताया गया था, तो एफ एन बराबर F P into sine tan phi दिया गया, ठीक है। चलिए हम रखेंगे, चलिए हम रखेंगे तो आपका फार्मूला क्या बताया गया था, एफ एन बराबर F P into tan phi, यही तो बताया गया था। तो एफ पी की वैल्यू कितनी निकली, forty nine point four two four kilo newton, तो यानी एफ एन बराबर कितना हो जाएगा, forty nine point four two four, और टेन की वैल्यू वैसे रख देंगे, और फाइव की वैल्यू कितनी निकली आपकी, तो बारह पॉइंट फाइव, ठीक है, बारह पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस। जब इसे सॉल्व करेंगे तो जो आपका एफ एन की वैल्यू ज्ञात करनी होगी, तो यानी एफ एन बराबर आपका जो फाइनल आंसर आने वाला है ten point nine two kilo newton में आ जाएगा। यानी एफ एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो टेन पॉइंट नाइन टू, ठीक है। अब आगे बात करें तो आगे कौन सी वैल्यू ज्ञात करनी है, तो यानी एफ क्यू यानी संयोजक दंड का दंड पर दाब ज्ञात करना है। तो चलिए आपका ये फार्मूला क्या बताया गया था, यानी एफ क्यू बराबर क्या बताया गया था आपका, एफ पी इंटू अपॉन क्या हो जाएगा, कॉस फाई, ठीक है। एफ पी की वैल्यू क्या ज्ञात की गई है, तो एफ पी की वैल्यू कितनी निकली है आपका, तो यहाँ पे देखेंगे यानी एफ एल की वैल्यू, एफ पी की value forty nine point four two four, तो कितना हो जाएगा आपका forty nine point four two four upon cos, cos क्या है आपका, फाई है, ठीक है। कॉस फाई की वैल्यू कितनी निकली थी आपकी, तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जैसा कि आप लोग को बताया गया था बारह पॉइंट फाइव, ठीक है, डिग्री सेल्सियस। तो क्या हो जाएगा आपका बारह पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस। जब इसे सारी वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो जो आपका फाइनल आंसर आने वाला है यानी एफ क्यू बराबर कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे सॉल्व करने के बाद कितना आएगा, तो जब इसे सॉल्व करेंगे तो पचास पॉइंट सिक्स टू किलो न्यूटन में आ जाएगा, ठीक है। I hope guys यहाँ पे किलो न्यूटन में, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट बात करें यहीं पे आपका, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बताया गया था, क्रैंक पिन पर स्पर्शीय बल ज्ञात करना, यानी एफ आर बराबर F Q into sine theta plus phi, यानी एफ आर बराबर क्या बताया गया था, F Q into sine थीटा प्लस फाई, यही तो बताया गया था। चलिए एफ आर और एफ क्यू की वैल्यू कितनी निकली आपकी, तो पचास पॉइंट सिक्स टू, पचास point six two into sine, और थीटा की वैल्यू कितनी दी गई है तो साठ डिग्री सेल्सियस, और फाई की वैल्यू कितनी दी गई है आपको बारह पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस, ठीक है। जब इसे सॉल्व करेंगे तो जो आपका एफ आर बराबर कितना आएगा, फाइनल आंसर कितने वाला आने वाला है, forty eight point two eight kilo newton में आ जाएगा, ठीक है। यानी एफ आर की वैल्यू कितनी निकले आई तो forty eight point two eight kilo newton. अब नेक्स्ट बात करें वहीं पे, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बताया गया था आपका, टी बराबर एफ टी इंटू आर, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो टी बराबर टी बराबर एफ टी इंटू क्या बताया गया था, एफ टी इंटू आर, यही तो बताया गया था फार्मूला। तो यहाँ पे टी बराबर एफ आर की वैल्यू कितनी निकली आपकी, forty eight point two eight into R की वैल्यू कितनी निकली थी, यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन के माध्यम से जो आपका आर का मान ज्ञात किया गया था तो आर की वैल्यू कितनी निकली थी, जीरो पॉइंट थ्री मीटर में निकली थी। चलिए हम रखेंगे तो जीरो पॉइंट थ्री, ठीक। अब जब टी के बराबर सॉल्व करेंगे जब फाइनल आंसर आने वाला है तो कितना आ जाएगा, चौदह पॉइंट एट कितना हो जाएगा, फोर एट फोर किलो न्यूटन प्रति मीटर में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे टी की वैल्यू इसमें आ जाएगी, ठीक है। I hope guys यहाँ पे आपको ये वाला क्वेश्चन एकदम इजी ढंग से समझ में आएगा। यहाँ पे सभी चीज़ों को क्या करना है, सबसे पहले आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है सभी चीज़ों का फार्मूला स्टेप बाय स्टेप ज्ञात कर लेना। फार्मूला ज्ञात करने के बाद सभी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप क्या करेंगे हम सॉल्व कर लेंगे और लेके जाके फार्मूला में पुट कर देंगे तो आपका क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करें तो आपको नेक्स्ट केवल क्वेश्चन में दिखा दे रहा हूँ और इसे सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। तो जैसा कि आप नेक्स्ट क्वेश्चन आपको स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, यहाँ पे पहला वाला क्वेश्चन क्या बताया जाता है, यहाँ पे एक गैस इंजन की संयोजक दंड की केंद्रों की लंबाई कितनी दी गई आपको, तो 300 mm में दी गई है और इसका द्रव्यमान कितना दिया गया आपका 15 किलोग्राम दिया गया है और द्रव्यमान जड़त्व आघूर्ण कितना दिया गया आपका 700 किलोग्राम एम एम स्क्वायर में दी गई है, ठीक है। आगे बात करें इसका जड़त्व केंद्र केंद्र छोटे सिरे का केंद्र 200 mm मीटर की दूरी पर है और इस संयोजक दंड के लिए एक दो द्रव्यमान वाला समतुल्य निकाय ज्ञात कीजिए, जो आपका संतुलन निकाय ज्ञात करना। आगे बात करें जबकि द्रव्यमान छोटे सिरे के केंद्र पर हो, ठीक है। आपको ये वाला क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है। आपको यहाँ पे एक numerical यानी कहने का मतलब है केवल मैं कहने का मतलब फार्मूला बता दे रहा हूँ और फार्मूला देखने के बाद आप लोग खुद सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं फार्मूला क्या होता है इसका इसका तो यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले क्या क्या दिया गया आपको, तो यहाँ पे यल बराबर कितना दिया गया है, यानी यल बराबर कितना दिया गया आपको 300 mm में दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो यम बराबर कितना दिया गया आपका, तो 15 किलोग्राम में दिया गया है और यल बराबर कितना दिया गया यानी आई बराबर कितना दिया गया है आपका, तो जड़त्व आघूर्ण को किससे डिनोट करते हैं, तो आई से डिनोट करते हैं, तो कितना दिया गया आपका सात सौ किलोग्राम एम एम स्क्वायर में दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट बात करें यहीं पे आपका, तो यानी एल वन की वैल्यू दी गई है, यानी एल वन की वैल्यू कितनी दी गई आपको दो सौ एम एम में दी गई, ठीक है। नेक्स्ट बात करें संयोजक दंड के लिए एक दो द्रव्यमान और समतुल्य निकाय ज्ञात करना, यानी किसकी वैल्यू ज्ञात करनी है, तो आपको यम वन की वैल्यू ज्ञात करनी है और यम टू की वैल्यू ज्ञात करनी है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें यहीं पे, तो यम वन का फार्मूला क्या होता है, यम एन बराबर, यम वन बराबर कितना होता है, M L two upon L one plus L two, ठीक है। नेक्स्ट बात करें यम टू बराबर कितना फार्मूला होता है, तो यम टू बराबर कितना होता है, M L one upon L one plus L two, ठीक है। चलिए आपको यही इसी फार्मूला में रख लेना है और फार्मूला में रखने के बाद आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।